आप देख रहे हैं दखल NEWS.
आर्थिक हालातों को लेकर कांग्रेस का मोदी सरकार पर हमला, श्वेत पत्र लाए जाने की मांग। फिरोज शाह कोटला मैदान का बदलेगा नाम, अब जाना जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम के रूप में। कर्ज माफ़ी पर शिवराज सिंह ने साधा कांग्रेस पर निशाना, किसान आक्रोश रैली में शिवराज गिरफ़्तार। मध्य प्रदेश के निमाड़ और मालवा में भारी बारिश, कहीं पटरियाँ डूबी तो कहीं ट्रेनें हुई लेट। और एक किसान ने गीत गाकर बताई मुख्यमंत्री कमलनाथ को किसानों की पीड़ा, वीडियो हुआ वायरल। नमस्कार, मैं हूँ सत्यम शर्मा, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। रिज़र्व बैंक द्वारा सरकार को भारी सरप्लस राशि देने के निर्णय की तीखी आलोचना करते हुए कांग्रेस ने कहा कि मोदी सरकार ने देश को आर्थिक आपातकाल में धकेल दिया है। कांग्रेस नेता आनंद शर्मा ने कहा कि सरकार के दबाव में रिज़र्व बैंक ने अपनी सीमा क्रॉस की है और इसका परिणाम भयावह हो सकता है। कांग्रेस ने अर्थव्यवस्था के हालात पर एक हफ़्ते के भीतर श्वेत पत्र लाने की मांग की है।
आर्थिक मोर्चे पर मोदी सरकार को घेरने के लिए कांग्रेस ने तैयारी शुरू कर दी है। कांग्रेस नेता आनंद शर्मा ने कहा, रिज़र्व बैंक के समूचे सरप्लस को एक बार में ही सरकार को देने का निर्णय लिया गया है। इसमें पिछले एक साल की रिज़र्व बैंक की आय भी शामिल है। बेरोजगारी चरम पर है, देश का निर्यात पाँच साल पहले के स्तर पर है। सरकार के पास निवेश करने को पैसा नहीं है, बैंकों के पास कर्ज देने के लिए रकम नहीं है। ऐसे में रिज़र्व बैंक ने ऐसा निर्णय लिया जो खतरे की घंटी है। रिज़र्व बैंक के बोर्ड ने सरकार के दबाव में यह निर्णय लिया है। कांग्रेस ने आर्थिक हालातों पर श्वेत पत्र लाने की मांग की है।
देश का निर्यात वहीं है जहाँ था, जहाँ पाँच बरस पहले था, उसी वहीं घूम रहा है, कहीं आगे नहीं बढ़ रहा। सरकार के पास पैसा नहीं है निवेश करने को, बैंकों के पास पैसा नहीं है कर्जा देने को, और सरकार ने एक ऐसा निर्णय किया जिसकी मैं चर्चा करना चाहूँगा, जो अपने आप में खतरे की घंटी है। कल सरकार का निर्णय कि रिजर्व बैंक, सरकार का मतलब कि रिजर्व बैंक के बोर्ड का, सरकार के दबाव में, सरकार के कहने पे, सरकार के कहने पर जो कमेटी बनी, जो सेक्शन सात का नोटिस रिजर्व बैंक को दिया गया, जो पहली बार था, आरबीआई के बोर्ड ने जलान कमेटी की सिफारिश पर एक साथ एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपया भारत सरकार को ट्रांसफ़र करने का निर्णय किया। ये तमाम जो सरप्लस था आरबीआई का वो ट्रांसफ़र हो गया।
आनंद शर्मा ने कहा कि रिज़र्व बैंक ने कंटिजेंसी फंड की सीमा में बदलाव करने का निर्णय लिया है। यह आपातकाल के लिए था। जब 2008 में मंदी आई थी तो हमारे पास इस तरह का पर्याप्त फंड होने से देश को संभाला जा सका था। उन्होंने कहा, तमाम कमेटियों ने पहले ही कंटिजेंसी फंड 8 से 12 फ़ीसदी रखने को कहा था, लेकिन रिज़र्व बैंक ने इसे घटाकर छह दशमलव चार फ़ीसदी तक कर दिया था। अब इसे घटाकर पाँच दशमलव पाँच फ़ीसदी कर दिया गया है। इसे डेंजर मार्क से नीचे लाया गया है। उन्होंने कहा, रघुराम राजन सहित तमाम पूर्व बैंक के गवर्नर इसका विरोध करते रहे। Doctor Subbarao, doctor Reddy, deputy governor Viral Achar ने इसको विनाशकारी बताया था। दुनिया में जब कोई बहुत बड़ा संकट आता है तब ऐसा किया जाता है। अर्जेंटीना ने हाल में ऐसा किया था तो वहां की अर्थव्यवस्था तबाह हो गई। इस निर्णय के विनाशकारी प्रभाव होंगे।
कई ऐतिहासिक मैचों के गवाह रहे दिल्ली के मशहूर फिरोज शाह कोटला मैदान को अब नई पहचान मिलने वाली है। दिल्ली क्रिकेट एसोसिएशन ने इस मैदान का नाम बदलकर दिवंगत वित्त मंत्री अरुण जेटली के नाम पर रखने का फैसला किया है।
Delhi and district cricket association ने मंगलवार को यह बड़ी घोषणा की। अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करते हुए डीडीसीए ने लिखा है कि फिरोज शाह कोटला का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम रखा जाएगा। यह बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष अरुण जेटली को सही श्रद्धांजलि होगी। इस कदम के बारे में बात करते हुए डीडीसीए के वर्तमान अध्यक्ष रजत शर्मा ने कहा कि यह सिर्फ अरुण जेटली का सहयोग और प्रेरणा थी कि विराट कोहली, वीरेंद्र सहवाग, गौतम गंभीर, आशीष नेहरा और ऋषभ पंत जैसे कई खिलाड़ी दिल्ली ने दिए। उन्होंने कहा कि अपने कार्यकाल में जेटली ने स्टेडियम को नई पहचान दी और इसमें मॉडर्न फैसिलिटीज उपलब्ध करवाई।
अरुण जेटली जी को श्रद्धांजलि देने के लिए हमने जो दिल्ली का क्रिकेट स्टेडियम है इसका नाम अरुण जेटली स्टेडियम रखने का तय किया है। फिरोज शाह कोटला ग्राउंड का नाम फिरोज शाह कोटला ग्राउंड रहेगा, तो इसको कहेंगे हम अरुण जेटली स्टेडियम फिरोज शाह कोटला ग्राउंड। और ये इसलिए क्योंकि अरुण जेटली तेरह साल डीडीसी के अध्यक्ष रहे, उन्होंने क्रिकेट की बहुत सेवा की, उनकी वजह से विराट कोहली, वीरेंद्र सहवाग, गौतम गंभीर, बड़े-बड़े क्रिकेटर्स को, ऋषभ पंत, इनको खेलने का मौका मिला। तो मुझे लगता है इससे बेहतर ट्रिब्यूट अरुण जेटली को कुछ नहीं हो सकता था।
दिल्ली में बहादुर शाह जफर मार्ग पर स्थित फिरोज शाह कोटला मैदान की स्थापना अठारह सौ तिरासी में की गई थी और ईडन गार्डन के बाद देश का दूसरा सबसे पुराना फंक्शनल स्टेडियम है। इस मैदान पर पहला टेस्ट 10 नवंबर 1948 को खेला गया था। यह स्टेडियम तब से लेकर अब तक कई रिकॉर्ड्स का गवाह रहा है, फिर चाहे वो तिरासी चौरासी में गावस्कर द्वारा डॉन ब्रेडमैन के उनतीस शतकों के रिकॉर्ड की बराबरी ही क्यों ना हो।
पूर्व वित्त मंत्री दिवंगत अरुण जेटली के परिवार से मिलने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनके घर पहुंचे। यहां उन्होंने जेटली को श्रद्धांजलि दी और उनके परिवार से मुलाकात कर सांत्वना दी। इस दौरान गृहमंत्री अमित शाह भी मौजूद रहे। मोदी ने कहा, कुछ दिनों पहले हमारी पूर्व विदेश मंत्री सुषमा हमें छोड़कर चली गईं और अब हमारा दोस्त अरुण जेटली चला गया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूर्व वित्त मंत्री दिवंगत अरुण जेटली के परिवार से उनके घर में मिलने पहुँचे। मोदी ने जेटली को श्रद्धांजलि देकर परिवार को सांत्वना दी। नरेंद्र मोदी अपना तीन देशों का दौरा पूरा कर सोमवार रात भारत लौटे हैं। भारत लौटने के बाद प्रधानमंत्री मोदी मंगलवार को अपने दोस्त और पूर्व वित्त मंत्री दिवंगत अरुण जेटली के घर पहुँचे। इस दौरान गृह मंत्री अमित शाह भी यहाँ मौजूद रहे। प्रधानमंत्री के आने के बाद अमित शाह ने ही उन्हें कैलाश कॉलोनी स्थित जेटली के घर रिसीव किया। गौरतलब है कि जब अरुण जेटली का निधन हुआ था, तब मोदी बहरीन में थे और उन्होंने जेटली के परिवार से बात कर उन्हें सांत्वना दी थी। इस दौरान जेटली के परिवार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कहा था कि वो अपना दौरा पूरा करके ही भारत लौटें। बहरीन में भारतीय समुदाय को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने अपने दुख का इजहार किया था। उन्होंने कहा था, मैं बहरीन की धरती से अपने दोस्त अरुण को श्रद्धांजलि देता हूँ। भगवान इस दुख की घड़ी को सहने के लिए उनके परिवार को शक्ति प्रदान करे। उन्होंने कहा, कुछ दिन पहले हमारी पूर्व विदेश मंत्री बहन सुषमा हमें छोड़कर चली गई और अब हमारा दोस्त अरुण चला गया।
पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने शिवपुरी के पिछोर में भीड़ भरी किसान आक्रोश रैली को संबोधित करते हुए कमलनाथ सरकार को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा, न हम झूठे मुकदमे स्वीकार करेंगे और न ही किसानों के साथ धोखा होने देंगे। इस रैली के बाद बीजेपी उपाध्यक्ष शिवराज सिंह सहित कई बीजेपी नेताओं को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया।
बीजेपी उपाध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पिशोर में किसान आक्रोश रैली में कमलनाथ सरकार को जमकर कोसा। उन्होंने कहा, कमलनाथ सरकार कर्ज माफ़ी पर किसानों के साथ धोखा कर रही है, हम ऐसा नहीं होने देंगे। उन्होंने किसानों और बीजेपी कार्यकर्ताओं पर दर्ज किए जा रहे मुकदमों की चर्चा अपने भाषण में की। उन्होंने कहा, हम मर जाएँगे, लेकिन लोकतंत्र में इसे सहन नहीं करेंगे। इसके बाद मंच से उतरते ही पुलिस ने शिवराज सिंह सहित कई बीजेपी नेताओं को गिरफ़्तार कर लिया। पुलिस स्टेशन में भी शिवराज सिंह ने पुलिस और प्रशासनिक अफसरों से दो टूक कहा कि किसी के दबाव में राजनीतिक प्रतिशोध में झूठे मुकदमे दर्ज ना हो, निष्पक्ष कार्रवाई हो और अगर यही जारी रहा तो हम मर जाएँगे, लेकिन लोकतंत्र में ये सब सहन नहीं करेंगे।
आंदोलन करने एक बार हम आ गए उस समय, भूख हड़ताल के समय कह के चले गए, ये दोबारा है। हमने सबसे शांति की अपील की है, क्योंकि नहीं चाहते कि कोई इस तरह की घटना हो। लेकिन अगर यही जारी रहा और किसी के इशारे पे कि इस पे केस बना दो, इसको कुचल दो, उसको दबा दो, तो फिर मैंने जो आज मन से कहा है कि फिर तो मर जाए चाहे हम लोग, तो ये सहन नहीं कर पाएँगे किसी भी हालत में। इसलिए ड्यूटी है कि निष्पक्ष कार्रवाइयाँ हो, दबाव में प्रकरण ना बने और जो झूठे प्रकरण बने हैं उनकी जांच पूरी करके।
मुख्यमंत्री कमलनाथ जी, आपकी सरकार किसानों के हित में बातें बहुत कर रही है, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही है। एक किसान ने अपना दर्द, अपनी पीड़ा एक गीत के ज़रिए व्यक्त की है। इस किसान का निवेदन है, कर्ज माफ़ किया जाए और समर्थन मूल्य दिया जाए।
मध्य प्रदेश में किसान परेशान है। सरकार किसानों की मदद की बात कर रही है। किसान राजनीति के केंद्र में है, इसके बावजूद किसान को राहत नहीं मिल पा रही है। मेरा गाँव मेरा देश फ़िल्म के गाने मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए की तर्ज पर एक किसान ने मुख्यमंत्री कमलनाथ से मदद की गुहार लगाई है। गाने में सोयाबीन की फ़सल की बर्बादी का ज़िक्र भी है और समर्थन मूल्य की मांग भी।
वीडियो अशोकनगर स्थित खजूरिया गाँव के किसान का है। यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। गीत में किसान मुख्यमंत्री कमलनाथ को खेती की व्यथा सुनाकर मदद की अपील कर रहा है।
वो कर्ज माफ किया जाए, समर्थन मूल दिया जाए, हम पे कमलनाथ थोड़ा ध्यान दिया जाए। आई फसलों में ऐसी बीमारियाँ, सोयाबीन खेत के पीले हो रहे। भीख मांगते नहीं, हक हमारा है ये, दाम फसलों का हमको उचित दे दो। इंसाफ किया जाए, हमें लाभ दिया जाए।
इस बेचारे किसान ने किसान ऋण माफ़ी, बोनस जैसी किसानों के हित की योजनाओं को ज़मीन पर उतारने की बात भी कही है। इस गीत को किसानों ने 100 प्रतिशत सत्य करार दिया है। किसानों ने इस गीत को रिमझिम फुहारों के बीच अपने खेत में ही रिकॉर्ड किया है। अब बारी मुख्यमंत्री जी आपकी है। आप भी किसानों के लिए ऐसा कुछ कर दीजिए कि किसान आपको उलाहना देने के बजाय आपकी जय जयकार करते नज़र आए।
मध्य प्रदेश के मालवा निमाड़ क्षेत्र में भारी बारिश का दौर जारी है। रतलाम में रात से हो रही तेज बारिश से पटरियों पर पानी भर गया, जिससे दिल्ली मुंबई रेल मार्ग बाधित हो गया है। शहर के निचले इलाकों में भी पानी भर गया है।
रतलाम के आसपास भारी बारिश के कारण रेल ट्रैक पर पानी आने से मुंबई साइड से आने वाली गाड़ी कुछ विलंब से आई है। कुछ जगह रेल ट्रैक पर पानी आने के कारण सभी गाड़ियाँ विलंब से चली। मालवा और निमाड़ में रुक रुक कर बारिश जारी है। उधर भारी बारिश की वजह से मंदसौर में शिवना नदी का जल स्तर बढ़ गया है और ये पशुपतिनाथ मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश कर गया है। गर्भगृह में मूर्ति के नीचे के चार मुखों के ऊपर पानी पहुँच चुका है। ऐसे में गांधी सागर डैम के दो छोटे गेट और खोले जाएँगे। इससे एक लाख क्यूसेक पानी छोड़ा जाएगा। मंदसौर में शिवना नदी पर बने काला भाटा डैम के पाँच गेट आठ फीट तक खोले गए गांधी सागर बाँध का जल स्तर 1310 फीट पर पहुँचने के साथ ही पानी की आवक को देखते हुए तीन छोटे स्लूस गेट खोले गए। कलेक्टर मनोज पुष्प ने बताया कि गेट खोलने से पहले प्रभावित होने वाले क्षेत्रों सहित राणा प्रताप सागर रावत भाता और कोटा बैराज को भी अलर्ट जारी किया गया है। खरगोन और इंदौर में भी रात से ही लगातार बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने नीमच, मंदसौर, रतलाम, आगर, शाजापुर, उज्जैन, देवास, इंदौर, धार, अलीराजपुर, झाबुआ, बड़वानी, खरगोन, बुरहानपुर, खंडवा, रायसेन, राजगढ़, होशंगाबाद, हरदा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, नरसिंहपुर, सागर, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, श्योपुर कला में आगामी 24 घंटे में भारी बारिश होने का अलर्ट जारी किया है। वहीं भोपाल, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर, होशंगाबाद, ग्वालियर, छिंदवाड़ा सहित पूरे प्रदेश में गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना जताई है।
फ़िलहाल वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए DAKHAL NEWS.
आप देख रहे हैं दखल news.
Rabindranath Tagore University, formerly known as AISECT University, the pioneers in skill development with focus on creating industry-ready professionals. Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tagore University.
संगीत की स्वर लहरियों से,
सांस्कृतिक ताने बाने तक,
चंबल के बीहड़ों से,
नक्सलवादियों के गढ़ तक,
झोपड़ी से महलों तक,
ठेलों से मेलों तक,
पगडंडियों से सड़कों तक,
गाँव से शहरों तक,
व्यापार से उद्योगों तक।
राजनीति से कूटनीति तक, आपके हक में।
दखल NEWS.
आप देख रहे हैं दखल NEWS.
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, रुक करते हैं अगली खबर की ओर। सरकारी स्कूलों में शिक्षक और कर्मचारी शिक्षा देने के बजाय बच्चों से बर्तन साफ कराते हैं। बच्चों से गंदे पानी में बर्तन साफ कराया जा रहा है। जब स्कूल के प्राचार्य से इस बारे में बात करनी चाहिए तो वो हमेशा की तरह इस बार भी स्कूल से नदारद मिले। ऐसे में बच्चों का भविष्य अधर में नजर आ रहा। मंत्री प्रभुराम चौधरी जी, कुछ कीजिए और इन बच्चों को ठीक से पढ़ाई के इंतजाम कराइए।
सागर के उपनगर मकरोनिया में नन्हे मुन्ने बच्चों से यहाँ पदस्थ शिक्षक और समूह के कर्मचारी बर्तन साफ करवाते हैं। वह भी उस स्थान पर जहाँ से गंदे पानी की निकासी हो रही है। इस मामले में जब प्राचार्य से बात करने का प्रयास किया गया तो हमेशा की तरह स्कूल से गायब थे। बताया गया कि वो छुट्टी पर हैं। इन नौनिहालों से जिस तरह काम कराया जा रहा है, उससे केवल प्रदेश सरकार की मंशा पर कुठाराघात नहीं हो रहा, बल्कि मानवीय संवेदना पर भी कुठाराघात हो रहा है। इस मामले में बीआरसी सागर से बात की गई तो उनका कहना है कि मामला संज्ञान में आया है, जाँच कराकर कार्रवाई की जाएगी।
मध्यान्ह भोजन में स्पष्ट निर्देश है कि जो समूह वहाँ पर भोजन वितरण कर रहा है, उनके द्वारा थालियाँ और जो भी बर्तन हैं उनको धोने का के निर्देश दिए गए हैं। शासन के द्वारा भी यही निर्धारित है। परंतु ये मकरोनिया स्कूल में ऐसा कैसे हुआ? और हमारे शिक्षकों ने इसमें उनको ध्यान देना चाहिए। मैं उसको आज ही जाँच कराता हूँ।
इस मामले के दृश्य सामने आने के बाद लोगों की तल्ख टिप्पणियाँ सामने आई हैं। जाँच कराए जाने की औपचारिकता के चलते न केवल सरकारी नुमाइंदों को बचाने की कवायद होगी, बल्कि उन समूहों को भी बचाने का प्रयास होगा जिनकी मलाई पर शिक्षा विभाग के लोग ऐश करते रहते हैं। शायद यही वजह है कि इन नौनिहालों को भोजन करने के पहले और भोजन करने के बाद इस तरह बर्तन धोने के लिए मजबूर किया जाता है।
नरसिंहपुर में लोक अभियोजन कार्यालय का पिलर कार पर गिरने से कार चकनाचूर हो गई। गनीमत रही कि हादसे के वक्त कार में कोई नहीं था। पिलर गिरने से बिल्डिंग निर्माण को लेकर कई सवाल खड़े हो गए हैं।
नरसिंहपुर के जिला लोक अभियोजक कार्यालय में बड़ा हादसा हो गया। महिला अफसर जैसे ही कार से उतरकर दफ्तर में घुसी, तभी पिलर कार पर गिर गया। सहायक जिला अभियोजक अधिकारी संगीता दुबे एक बड़े हादसे का शिकार होने से इसमें बच गईं। पिलर गिरने की वजह से उनकी कार ज़रूर चकनाचूर हो गई है। इस हादसे के बाद बिल्डिंग निर्माण को लेकर भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं। आशंका जताई जा रही है कि बिल्डिंग निर्माण में गड़बड़ी के कारण यह हादसा हुआ है।
भोपाल के बरखेड़ा पठानी में मंदिर के पास एक नवजात बच्ची नाली में जीवित अवस्था में मिली। पुलिस ने बच्ची को अपने संरक्षण में लेकर तत्काल अस्पताल में भर्ती कराया, जहां बच्ची का आईसीयू में उपचार किया जा रहा है।
गोविंदपुरा क्षेत्र के बरखेड़ा पठानी स्थित संत रविदास मंदिर के पास एक नवजात बच्ची नाले में पड़ी हुई थी। इसकी जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और नवजात बच्ची को अपने संरक्षण में ले लिया। मंदिर के पास बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही थी। रहवासियों ने देखा कि एक नवजात बच्ची नाली में पड़ी हुई थी, जिसे कोई व्यक्ति छोड़कर चला गया था। स्थानीय लोगों ने डायल हंड्रेड पर कॉल कर इसकी सूचना दी। मौके पर पहुँचे सहायक उप निरीक्षक नरवर सिंह, आरक्षक आकाश सिंह ने बच्ची को शासकीय जेपी अस्पताल में भर्ती करवाया, जहाँ बच्ची का आईसीयू में उपचार किया जा रहा है। इधर थाना गोविंदपुरा पुलिस ने बच्ची को लावारिस फेंकने वालों के संबंध में जानकारी जुटाना शुरू कर दिया है।
उफनती नदी की पुलिया को पार कर रहे पिता पुत्र पानी का तेज बहाव होने से बह गए, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने नदी में छलांग लगाकर कड़ी मशक्कत के बाद दोनों की जान बचाई। लोग जरा सी जल्दबाजी में अपनी जान जोखिम में डाल रहे।
कई बार जल्दबाजी जान की कीमत समझा देती है। ऐसा ही हुआ एक पिता पुत्र के साथ। इन दोनों ने उफनती नदी को पार करने की कोशिश की और पानी में बह गए। मामला सीहोर में जावर के नेवज नदी का है। लोगों ने इन लोगों को अकेला नदी पार न करने की सलाह दी थी, लेकिन ये लोग नहीं माने और पानी के बहाव में आ गए। बालक और उसके पिता को बहता देख स्थानीय लोगों ने पानी में छलांग लगा दी और कड़ी मशक्कत के बाद दोनों को बचा लिया। बताया गया है कि शहीद शाह अपने बच्चे का आधार कार्ड बनवाने के लिए नदी से इस पार से उस पार जा रहे थे, तभी पुलिया पर भीड़ बढ़ने के कारण पाँव फिसल गया और नदी में गिर गए। ये दोनों बहने लगे। इसी दौरान वहीं मौजूद लाखा नाम के व्यक्ति ने नदी में छलांग लगा दी। अपनी जान पर खेलकर शाहिद शाह के बच्चे 10 साल के उमर शाह को नदी से बाहर निकाला।
जया रोग अस्पताल समूह के पार्क में नवजात का शव कुत्तों द्वारा नोचने का मामला सामने आया है। पुलिस ने इस मामले में नवजात के रिश्तेदारों को हिरासत में ले लिया है और उनसे इस बारे में पूछताछ की जा रही है।
ग्वालियर के जय आरोग्य अस्पताल समूह के पार्क में नवजात का शव कुत्तों द्वारा नोचते मिलने से लोगों में हड़कंप मच गया। इस मामले में पुलिस ने नवजात के रिश्तेदार को हिरासत में दिया है, जिससे पूछताछ की जा रही है। कंपू थाना पुलिस को राहगीरों से सूचना मिली थी कि जरोग परिसर स्थित कमला राजा अस्पताल के सूने पार्क में एक नवजात के शव को कुत्ते नोच रहे हैं। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची।
शुरुआती पूछताछ में पुलिस को पता चला कि बाबूलाल आदिवासी अपने बेटे की बहू अंगूरी का कमला राजा अस्पताल में प्रसव कराने आए थे। प्रसव के दौरान मृत नवजात पैदा हुआ। इसके बाद बाबूलाल की बहन नवजात का शव लोगों की नज़र से बचाकर अस्पताल के पार्क में दफनाने पहुँची थी। इसी बीच जब वह गड्ढा खोद रही थी, तभी आवारा कुत्तों ने शव छीन लिया। डर के चलते लड़की मौके से भाग गई।
कल शाम को उन्होंने उसे भर्ती किया था अस्पताल में। प्रेगनेंट थी, बच्चा होने वाला था उसको। तो कल रात के समय उसको बच्ची पैदा हुई होगी, मृत अवस्था में पैदा हुई। तो बाबूराम ने अपनी बहन जो थी उससे उसको उसका यहीं पर अंतिम संस्कार करने के लिए लड़की को हाथ में लेके भेजा था। लड़की को लेके गए होंगे वो तो कहीं गड्ढा खोद कर उसे गाड़ रहे होंगे। तो वहीं पर कोई कुत्ता आया और उसकी बच्ची को लेके भाग गया। तो उसकी बहन डर गई, वो उसे वहीं छोड़ के भाग गई। उसके बाद उसकी लड़की को उसका दादा आया, उसने ढूंढा तो उसे मिल गई तो वो थाने पे आया, उसने शिकायत की, उस पर से मर्ग कायम किया है।
अस्पताल से गुजरने वाले राहगीरों ने जब नवजात के शव को कुत्तों द्वारा नोचते देखा तो उसे कुत्तों से बचाया और पुलिस को इसकी सूचना दी। पुलिस ने शव को कब्जे में लिया और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और पुलिस बाबूलाल को हिरासत में लेकर उससे पूछताछ कर रही है।
लॉर्ड कृष्णा एवं गिदवानी इंटरटेनमेंट के बैनर तले बनी बच्चों पर आधारित हिंदी सिंधी फ़िल्म हाँ माँ बा सिंधी आहिया का स्क्रीनिंग शो का आयोजन किया गया है। फ़िल्म के माध्यम से समाज और पर्यावरण बचाने का सकारात्मक संदेश दिया गया। इस मौके पर बड़ी संख्या में सिंधी समाज के लोग मौजूद रहे।
भोपाल में लॉर्ड कृष्णा एवं गिदवानी एंटरटेनमेंट के बैनर तले बनी हिंदुस्तान में पहली बार बच्चों पर आधारित हिंदी सिंधी फ़िल्म हामाबाय सिंधी आहिया का स्क्रीनिंग शो आयोजित किया गया। इस मौके पर बड़ी संख्या में समाज के लोग मौजूद रहे। फ़िल्म के प्रारंभ में फ़िल्म के सभी कलाकारों के साथ साथ फ़िल्म के निर्देशक आर के गिदवानी से सभी का सम्मान किया गया। कार्यक्रम में अनूठी पहल करते हुए इस बार आयोजकों ने किसी भी अतिथि को पुष्प या पुष्पगुच्छ न देते हुए सभी अतिथियों को पर्यावरण बचाने का संदेश दिलाया और पॉलीथीन मुक्त भोपाल बनाने का संकल्प लिया। एक एक कपड़े का थैला सभी अतिथियों को भेंट स्वरूप दिया गया। फ़िल्म के माध्यम से समाज और पर्यावरण बचाने का सकारात्मक संदेश दिया गया है।
दिल्ली में संत रविदास का मंदिर को तोड़े जाने के खिलाफ दलित वर्ग ने राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के नाम ग्वालियर संभायुक्त को ज्ञापन सौंपा और मंदिर के पुनः निर्माण कराए जाने की मांग की। पुनः निर्माण न कराए जाने पर दलित वर्ग ने राष्ट्रव्यापी आंदोलन करने की चेतावनी दी है।
दिल्ली के तुगलकाबाद में पिछले दिनों संत रविदास का मंदिर तोड़े जाने के खिलाफ दलित लामबंद हो रहे हैं। ग्वालियर में भारतीय दलित वर्ग संघ ने मंदिर के पुनर्निर्माण कराए जाने की मांग को लेकर राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के नाम संभाग आयुक्त को ज्ञापन सौंपा। भारतीय दलित वर्ग संघ के लोग बड़ी तादाद में पड़ाव स्थित निर्भय भवन में एकत्रित हुए और केंद्र एवं दिल्ली सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए मोती महल स्थित संभाग आयुक्त कार्यालय पहुँचे, जहाँ संघ के नेताओं ने संभाग आयुक्त बीएम शर्मा को राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा।
ग्वालियर के कार्यकर्ताओं ने, भारतीय दलित वर्ग संघ के कार्यकर्ताओं ने, हर वर्ग के यहाँ हमारे कार्यकर्ता मौजूद हैं, हर धर्म के हमारे अनुयायी मौजूद हैं। माननीय संभाग आयुक्त जी के महोदय के द्वारा महामहिम राष्ट्रपति जी, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से हमने ज्ञापन के माध्यम से अनुरोध करने आए हैं कि हमारे गुरुजी का मंदिर पुनः भव्य रूप से स्थापित कर दिया जाए।
संघ के मंडेलिया ने ज्ञापन के माध्यम से अनुरोध किया है कि मंदिर का पुनर्निर्माण कराया जाए, क्योंकि मंदिर तोड़े जाने से दलितों की भावनाएँ आहत हुई हैं। साथ ही मंडेलिया ने चेतावनी दी है कि अगर मंदिर का पुनर्निर्माण नहीं कराया गया तो राष्ट्रव्यापी आंदोलन किया जाएगा। वहीं संभाग आयुक्त बीएम शर्मा ने कहा कि भारतीय दलित वर्ग संघ से प्राप्त ज्ञापन शासन को भेजा जाएगा।
भारतीय दलित वर्ग संघ के तत्वाधान में कुछ लोगों ने आके एक जुलूस निकाल कर एक ज्ञापन सौंपा है, जिसमें उन्होंने मांग की है कि दिल्ली में संत रविदास जी का कोई मंदिर तोड़ा गया है, उस मंदिर के तोड़े जाने से उनकी भावना आहत हुई है और उसके पुनर्निर्माण की मांग की है। जो ज्ञापन हमें प्राप्त हुआ है वो शासन को भेज दिया जाएगा।
हौसले अगर बुलंद हों तो मंजिल मिल ही जाती है। पैरों से दिव्यांग होने के बाद भी एक बेटी ने रिले रेस तैराकी में एशियन रिकॉर्ड बनाया। समुद्र की लहरों को पार कर शार्क और डॉल्फिन के बीच से गुजर कर इस लड़की ने यह मुकाम हासिल किया। अब यह देश की बेटी दिव्यांगों के लिए मिसाल बन गई है।
छत्तीसगढ़ के जांजगीर की रहने वाली अंजलि पटेल ने रिले रेस तैराकी में एशियन रिकॉर्ड बनाकर प्रदेश का नाम रोशन कर दिया। पैरों से दिव्यांग होने के बाद भी छत्तीसगढ़ की इस बेटी ने कमाल कर दिया। अंजलि समुद्र में शार्क के बीच से गुजरी और तैराकी में रिकॉर्ड बनाया। कहा जाता है कि कुछ करने का जुनून हो तो कुछ भी किया जा सकता है। रिले रेस तैराकी में एशियन रिकॉर्ड बनाने के बाद अंजलि लाखों दिव्यांगों के लिए मिसाल बन गई हैं। अंजलि ने समुद्र की लहरों को भेद कर शार्क और डॉल्फिन के बीच से गुजरकर ये मुकाम हासिल किया। देश भर के छह पैरा तैराकों में की इस टीम में 35 किलोमीटर की दूरी 11 घंटे 46 मिनट 56 सेकंड में तैरकर पूरी की। अंजलि ने इसमें शामिल होने के लिए पाँच लाख रुपए उधार लिए थे।
इस बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज़। दखल आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
Rabindranath Tagore University, formerly known as AISECT University, the pioneers in skill development with focus on creating industry-ready professionals. Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tagore University.
संगीत की स्वर लहरियों से,
सांस्कृतिक ताने बाने तक,
चंबल के बीहड़ों से,
नक्सलवादियों के गढ़ तक,
झोपड़ी से महलों तक,
ठेलों से मेलों तक,
पगडंडियों से सड़कों तक,
गाँव से शहरों तक,
व्यापार से उद्योगों तक।
राजनीति से कूटनीति तक, आपके हक में।
दखल NEWS।